Hello students, welcome to LGI online classes. This is Deepti, class six, chapter chapter third clothing. ये साइंस का टॉपिक है, हमारा थर्ड टॉपिक आ रहा है, तो थर्ड टॉपिक को मैं एक्सप्लेन करना चाहेंगी। तो आज हम डिस्कस करेंगे cotton और jute के बारे में कि ये उगता कैसे, इसकी process to use for clothing, ये कपड़े को यूज़ करने के लिए कैसे यूज़ किया जाता है। तो हम आज cotton के बारे में पहले जानेंगे। तो cotton क्या है? तो cotton है हमारा एनुअल सर्व, ये वार्षिक झाड़ी है, ये लंबे समय तक इसको उगाया जाता है। सीज़न के अकॉर्डिंग, सनशाइन की क्या क्या ज़रूरत होती है, सूरज की किरणों की ज़रूरत होती है। यहाँ पर देखिए प्लेनिटी है, ये एल की जगह यहाँ पर वाई है। ओके then, तो सॉरी फॉर that. Sunshine की ज़रूरत होती है, वाटर की ज़रूरत होती है, growing to during the growth, इसकी उस इसके उगने के लिए सूरज की किरणों की ज़रूरत होती है और पानी की ज़रूरत होती है। ड्राई वेदर, ये ड्राई वेदर में एंड फॉर हार्वेस्ट, ये मतलब इसको जो सूखे पड़ जाते हैं पानी की, ड्राई वेदर में इसको काटा जाता है। ठीक है, अब सबसे पहले हम जानेंगे कि इसको उगाई के लिए इसका टेम्परेचर कितना होना चाहिए। इसका टेम्परेचर होता है हमारा 21 डिग्री सेल्सियस से लेकर 27 डिग्री सेल्सियस तक इसका टेम्परेचर होता है। टेम्परेचर मतलब इसका तापमान हमारा ट्वेंटी वन डिग्री से लेकर 27 डिग्री तक होता है। रेनफॉल, बारिश की आवश्यकता कितने तक होती है, इसमें रेनफॉल कितनी होनी चाहिए? तो रेनफॉल हमारी 50 सेंटीमीटर से लेकर 80 सेंटीमीटर तक की होनी चाहिए, क्योंकि इसकी जो ग्रोथिंग है, जो ग्रोथिंग है वो अच्छे से हो सके। नेक्स्ट है हमारा ग्रोथ। ग्रोथ में ग्रोथ के लिए इसमें सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी का प्रयोग किया जाता है? ब्लैक सॉइल का प्रयोग किया जाता है। कौन से का? ब्लैक सॉइल का। ग्रो मतलब इसको एक उगाने के लिए ये कहाँ कहाँ उगाया जाता है ये सबसे पहले जान लेते हैं। इसको उगाया जाता है चाइना में, इंडिया में, यूएसए, पाकिस्तान, ब्राज़ील, एल है यहाँ पे, ब्राज़ील में, इन इंडिया, भारत के कुछ राज्यों में भी हमारा ये उगाया जाता है। तो आंध्र प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, एमपी, एमपी मतलब मध्य प्रदेश, इस जगह पर ये चीज़ उगाई जाती है। सोन, जो बीज है हमारा, ये जो बोए जाते हैं, ये बोया जाता है, सोन मीन्स होता है बोना। ये कब बोए जाते हैं? ये जाता है स्प्रिंग सीजन, बसंत ऋतु में, और हार्वेस्ट अराउंड, जब ये कटने के अकॉर्डिंग इसके समय इसका जल्दी आ जाता है। हार्वेस्ट, इसका जो हार्वेस्टिंग होता है ये कटता कब है ये हम बता दे रहे हैं। उगाया जाता है बसंत बसंत ऋतु में जब हमारी बारिश की संभावना बढ़ जाती है, और काटा तब जाता है सितंबर और दिसंबर में जब ज़्यादा ज़्यादा गर्मी होती है। ओके, तो नेक्स्ट लिखा है हमारा, ये दो प्रकार की मशीनें बताई गई हैं कि हमारे जो cotton है, cotton को काटने के लिए कौन से पर्पज़ की कौन सी मशीन को यूज़ किया जाता है। एक है cotton picker और एक है cotton स्टीपर।
ठीक है, ये दो प्रकार की मशीनें हैं जिसको आ, काटा जाता है। पहले तो लोग का क्या करते थे, cotton now can be either the hand पे हाथों से ही cotton को काट लिया करते थे, हाथों से ही cotton बॉल्स को छाटते थे। अब क्या होने लगा है कि अब मशीन मशीन आ गई हैं तो मशीनों से काम आसान हो गया है। तो दो प्रकार की मशीनें प्रयोग की जाती हैं, एक है cotton पिकर और एक है cotton स्टीपर। ठीक है, तो आगे देखते हैं और नेक्स्ट लिखा है हमारा आगे कि cotton is then the separate, क्या cotton जो फ्रॉम बॉल्स होते हैं वो सेपरेट होता है, एक ही बॉल में काफ़ी सारी रुई निकलती है। सीड इसके जो बीज होते हैं by the process by the ginning. अभी हमने आगे आपको बताया था कि गिनिंग मशीन होती है जो इस सीड से छोट कुछ कुछ करके गिनिंग मशीन के द्वारा machinery using the machine separate the cotton compressed bale, bundle के बंडल इसमें से cotton निकाली जाती है, शिपिंग इसको आगे बढ़ाया जाता है। ठीक है, तो आगे चलते हैं हम। देखिए आपको एक चित्र सा सुंदर सा चित्र दिख रहा है, ये cotton पिकर का चित्र है। इसमें cotton को cotton को पूरी तरीके से पहले काटा जाता है, फिर इसी में ही से ही cotton बॉल से छोटी छोटी रुई, काफ़ी ज़्यादा रुई को निकाला जाता है। आगे चलते हैं, लिखा है हमारा स्पिनिंग। स्पिनिंग क्या है? स्पिनिंग एक सूत है। Spin spinning of the cotton yarn मतलब कहने का है जो कताई होती है, जो कटाई की जाती है cotton yarn से, जो छोटी छोटी रुई निकाली जाती हैं। The cotton the cotton thus obtained is used from the yarn. ये धागों बाय द प्रूफ, धागों के द्वारा proves known is the spinning, कताई की जाती है। And spinning is done with a simple hand, ये ज़्यादातर हाथों से ही किया जाता है। लाइक हैंड द स्पिंडल, जिसे टकली भी कह सकते हैं। स्पिनिंग व्हील द चरखा, जिसे हम चरखा भी कहते हैं। आपने देखा होगा गांधी जी का जो चरखा होता है वो हमारा गांधी जी का चरखा देखा होगा, उसमें से हाथों के द्वारा ही सूत निकाले जाते हैं। और घरों में आपने ये भी देखा होगा कि जो दादी ग्रैंड मदर होती हैं, जो रुई को एक हाथ में बड़ा सा रुई का डेला पकड़ लेती हैं और दूसरी रुई से रब करती जाती हैं, करती जाती हैं, पतला पतला रेशा निकालती जाती हैं। ये भी हमारा स्पिनिंग ऑफ द यार्न है। इस प्रकार से सूत की कताई की जाती है। तो कहने का मतलब है हमारा कि इस प्रकार से हमारा जो कर जो धागा है वो धागे बनते हैं। पहले तो हाथों के द्वारा बनाए जाते थे, ठीक है, अब हमारे मशीनों के द्वारा बनाए जाने लगे, जिसमें बुनना, सिलाई करना, इस प्रकार की सारी चीज़ों को मिक्स किया जाता है। ठीक है, अभी के लिए हम जा रहे हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, जल्दी आएंगे। Bye bye.